Hello friends, KY recipes में आपका स्वागत है। आज हम dum aloo बना रहे हैं। ये मैं दो तरीके से आपको दो रेसिपी लेकर आई हूँ, वो अलग अलग तरीके से सिखाऊँगी। चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए हमने आलू ले लिए हैं। ये आधे किलो करीब आलू हैं और इनको हमने उबाल के छील लिया है। अब इसके हम दो पीस कर लेते हैं काट के। बड़े हैं तो आप दो पीस कर लीजिएगा, अगर छोटे हैं तो आप साबुत रहने दीजिएगा। अब हमने कढ़ाई में तेल चढ़ा दिया है, तो गर्म होने देते हैं। ये मैं आपको एकदम ढाबा स्टाइल विधि से बताऊंगी और ये बहुत ही अच्छे बनते हैं। ये हमने आलू तेल गर्म हो गया है, अब इसको आलू को हम इसमें डाल देते हैं। आपको मैं इसमें सारे टिप्स बताऊंगी जो ढाबे में यूज़ होते हैं और सारे इंग्रेडिएंट्स जो इसमें डाले जाते हैं। चलिए शुरू करते हैं। बनाने का तरीका बिल्कुल सेम है, तो चलिए शुरू करते हैं। अब इनको हम आलू को पिंक कलर होने तक भून लेते हैं। अच्छा गोल्डन कलर आना चाहिए इस पर। क्रिस्पी हो जाते हैं आलू, तभी अच्छे लगते हैं खाने में। और इसी तरह से ढाबे में किए जाते हैं। पलट पलट के हम चारों तरफ से इनको सुनहरा कर लेंगे। आप इस रेसिपी को स्टेप बाय स्टेप फॉलो करिएगा, तभी आपकी सब्ज़ी भी ऐसे ही बनेगी ढाबे स्टाइल जैसे हम बना रहे हैं। चलिए ढाबे से अच्छा खाना घर पे बनाते हैं। चलाते हुए इधर से दोनों तरफ से उलट पलट के हम आलू को फ्राई कर लेंगे। आप चाहे तो इसके लिए कच्चा आलू भी ले सकते हैं। मैंने आलू उबाल लिया है और इसको हम गोद लेंगे अंदर से, जो जिससे हम मसाला ये अंदर तक पहुंच जाए। ये फोक की सहायता से आप सभी आलू को गोद लीजिए, जिसमें मसाले अंदर तक पहुंच जाते हैं। और नमक ज़रूर डालीजिएगा आलू में। आप जब उबाल रहे हैं थोड़ा सा आप नमक डाल दीजिएगा। और हम तेल में फ्राई कर रहे हैं तो भी आप एक चुटकी नमक डाल दीजिएगा, जिससे तेल की स्मेल नहीं आती है। अगर आप रिफाइंड में बना रहे हैं तो कोई बात नहीं है, अगर आप सरसों के तेल में बना रहे हैं तो आप एक चुटकी नमक ज़रूर डालिएगा। अब आलू फ्राई हो गए हैं, अब इनको हम निकाल लेते हैं। हमें इसी तरह से चाहिए, इससे ज़्यादा हम करेंगे तो वो कड़वे लगेंगे हमें। देखिए कितना अच्छा कलर आया है, एकदम गोल्डन कलर आया है। अब आलू हो गए हैं हमारे। अब इसमें मैं कुछ काजू डालती हूँ, ये भी मैं इसको फ्राई कर लेती हूँ काजू को। इसको भी हमें थोड़ा सा सुनहरा होने तक भून लेना है चलाते हुए। एक से दो मिनट का टाइम लगेगा, बहुत जल्दी हो जाते हैं काजू। चलिए काजू हमारे हो गए हैं, अब इनको हम निकाल लेते हैं।
अब इसमें हम जीरा डालेंगे। अब दो तेज़ पत्ता डालेंगे इसमें हम, हींग और ये प्याज का पेस्ट। ये मैंने प्याज, तीन चार प्याज ले ली थी, उसको पेस्ट बना लिया है। अब इसको हम चलाते हुए प्याज को अच्छा गोल्डन कलर आने तक भून लेंगे, सुनहरा होने तक। इसकी पहचान ये है कि ये कढ़ाई छोड़ देगी जब हमारी प्याज भुन जाएगी तो, क्योंकि मैंने बहुत ज़्यादा चिकनाई नहीं डाली है इसमें, बहुत ज़्यादा ऑयल नहीं डाला है। देखिए हमें इसी तरह से चाहिए। अब इसके लिए मैं कुछ मसाले तैयार कर रही हूँ। आधा टेबल स्पून हल्दी पाउडर, एक टेबल स्पून धनिया पाउडर, मिर्च स्वाद अनुसार, होममेड dum aloo मसाला एक चम्मच टेबल स्पून, नमक वन टेबल स्पून स्वाद अनुसार, पानी। इसका ये पेस्ट हम बना कर रख देंगे थोड़ी देर, जितने हमारी प्याज भुनती है इसके ये फूल जाएगा अच्छे से और इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है इस तरह से सब्ज़ी में। चलिए इतने हम प्याज देख लेते हैं हमने, प्याज भी हमारी भुन गई है। देखिए कढ़ाई छोड़ दी है इसने, अब बिल्कुल नहीं लग रही है कढ़ाई में, मतलब चिपक नहीं रही है, तो इसका मतलब हमारी प्याज भुन गई है। अभी इसमें हम टमाटर की प्यूरी डालेंगे। ये मैंने तीन टमाटर लिए थे, उनको पीस लिया है। अब चलाते हुए इनको भी हम भून लेंगे, जिससे इनका कच्चापन निकल जाता है और सब्ज़ी का स्वाद दोगुना हो जाता है। जितने अच्छे हमारे मसाले भुनेंगे सब्ज़ी में स्वाद उतना ही अच्छा आता है। हमें मसालों को अच्छे से भून लेना चाहिए। हमारे मसाले भुन गए हैं। अब जो हमने सभी मसालों का पेस्ट तैयार करा था, अब इसको हम डाल लेते हैं इसमें और इसको भी हम साथ में भूनेंगे अच्छे से चलाते हुए। आप चाहे तो इसमें मसाले ज़्यादा खाते हैं तो आप खड़े मसाले भी डाल सकते हैं, मैंने वो यूज़ नहीं किए हैं क्योंकि मेरे होममेड मसाले में सभी मसाले यूज़ हैं, इसीलिए। अब इसको चलाते हुए अच्छे से हम भून लेते हैं जब तक कढ़ाई हमारी छोड़ नहीं देती है।
अब हम इसमें पानी डालेंगे। सभी मसाले हमारे भुन गए हैं। पानी आप अपने स्वाद अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। आपको ज़्यादा ग्रेवी वाली सब्ज़ी चाहिए तो आप ज़्यादा डाल सकते हैं, कम वाली चाहिए तो आप कम डाल सकते हैं। फ़िलहाल इसमें ज़्यादा ग्रेवी अच्छी नहीं लगती है। अब एक चम्मच में इसमें कॉर्नफ्लोर डाल रही हूँ। इसको पानी में डाल के इसका घोल बना लेते हैं। पानी सब्ज़ी में उबाल आ गया है देखिए ग्रेवी में। अब इसमें ये हम कॉर्नफ्लोर डालेंगे और इसको चलाएँगे, नहीं तो ये लगने का डर रहता है। इसको उबाल आने तक हमें इसको चलाना है। इससे ग्रेवी गाढ़ी हो जाती है और हमें ज़्यादा मसालों की ज़रूरत नहीं पड़ती है। क्यों बहुत ज़्यादा हम टमाटर प्याज डाल देंगे तो उसकी भी स्मेल आने लगती है, वो ज़्यादा अच्छे नहीं लगते हैं हमें, इसलिए इसमें हमें एक चम्मच डाल देते हैं। हमारी सब्ज़ी में उबाल आने लगा है। देखिए कितनी अच्छी ग्रेवी बनी है, ना ज़्यादा गाढ़ी है ना ज़्यादा पतली है, क्योंकि आलू भी ग्रेवी को एब्जॉर्ब करते हैं। अब इसमें ये मैं थोड़ा सा काला नमक डालूँगी, आधे टेबल स्पून। इससे इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। अब इसमें एक कटोरी हम दूध डालेंगे। ये ऑप्शनल है, लेकिन इससे इसका कलर बहुत अच्छा आता है और खाने में सब्ज़ी क्रीमी जैसी लगती है। आप चाहे तो इसकी जगह क्रीम भी डाल सकते हैं। अब सब्ज़ी में उबाल आ गया है। अब ये आलू जो हमने फ्राई करे थे वो हम इसको डाल देते हैं इसमें। आलू को बहुत सावधानी से डालना, छींट नहीं आए। हम सभी आलू को इसमें डाल देंगे। अब इसको चला देते हैं अच्छे से, क्योंकि आलू तो हमारे फ्राई करे हुए हैं, गली गए हैं आधे से ज़्यादा। अब इसको हम थोड़ी देर बना देते हैं जिससे ये मसाला अंदर आलू के पहुंच जाए, ग्रेवी एब्जॉर्ब कर ले। दो से तीन मिनट के लिए हम इसको पकाएंगे। अब इसमें सब हम थोड़ी सी कसूरी मेथी डालेंगे। सब्ज़ी हमारी तैयार हो गई है। देखिए कितना अच्छा कलर आया है और कितनी अच्छी सब्ज़ी बनी है।
मसाले की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब इसमें ये हम आधा चम्मच गरम मसाला डालेंगे। ये हमें बाद में डालना है, ये हमें पहले नहीं डालना है, क्यों बाद में डाल के इसकी खुशबू बहुत अच्छी आती है। अब इसको चला देते हैं सब्ज़ी को, क्योंकि सब्ज़ी रखने के बाद भी ग्रेवी को एब्जॉर्ब करते हैं आलू और गाढ़ी हो जाती है। थोड़ी देर उबाल आने देते हैं इसको। मैं आपको दिखाती हूँ, देखिए कितनी अच्छी सब्ज़ी बनी है। आप जिस तरह से मैं बता रही हूँ फॉलो, आप टिप्स बाय टिप्स फॉलो करते जाइएगा, आपसे सब्ज़ी भी उसी तरह से बहुत ही अच्छी बनेगी। अब इसमें ये हम काजू डाल देते हैं। मैं आप चाहे तो काजू का पेस्ट भी बना सकते हैं, लेकिन मैंने पेस्ट नहीं बनाया है, मैंने साबुत ही डाले हैं। ये खाने में बहुत अच्छे लगते हैं जब मुंह में आते हैं तो। हमारी सब्ज़ी बनके तैयार है। देखिए कितनी अच्छी सब्ज़ी बनी है, बहुत ही अच्छा कलर आया है। अब हम इसी के साथ दूसरी सब्ज़ी तैयार करते हैं। इसके लिए हमने आलू लिए हैं, ये छोटे साइज़ के आलू हैं, इनको भी मैंने उबाल लिया है और इनको हम छील लेते हैं सभी आलूओं को।
देखिए हमें इसी तरह से आलू चाहिए, मीडियम साइज़ का आलू है ये। आप आप चाहे तो इससे छोटा आलू भी आता है नया, तो आप वो भी ले सकते हैं। अब सभी आलू को हम छील के मैं आपको दिखा रही हूँ, वैसे तो मैंने पहले छील लिए थे सभी आलू को, इससे अच्छे समझ में आ जाता है। अब इसको एक चाकू या फोक की सहायता से सभी आलू को हम गोद लेंगे। गोदना इसलिए ज़रूरी है कि एक तो अंदर से सिक जाते हैं ये, दूसरा इसमें अंदर मसाले चले जाते हैं हम गोदते हैं तो। अगर हम नहीं गोदेंगे तो मसाले इसमें नहीं जा पाते ढंग से, छेद हो जाएंगे तो सभी में अंदर तक मसाले चले जाते हैं और आलू फीका फीका नहीं लगता है खाने में। इसी तरह से सभी आलू को हम गोद लेंगे। अब हमारे सभी आलू गोद गए हैं। अब हमने कढ़ाई चढ़ा दी है। अब इसमें हम थोड़ा सा तेल डालेंगे। ये मैं सेलो फ्राई करूँगी, ये मैं डीप फ्राई नहीं करूँगी। सेलो फ्राई में थोड़ा टाइम लगता है हमें और डीप फ्राई जल्दी हो जाते हैं। ये मैं आपको दोनों तरीके से सिखा रही हूँ, डीप फ्राई कैसे करना चाहिए और सेलो फ्राई कैसे करते हैं। तेल गर्म होने देते हैं अच्छे से, तेल में धुआं आने तक। अब ये तेल गर्म हो गया है। अब इसमें हम आलू डाल देते हैं सभी को। अब इनको हम चलाते हुए सुनहरा होने तक हम इनको भूनेंगे।
इसमें हमें थोड़ा सा टाइम ज़रूर लगेगा, लेकिन सब्ज़ी बहुत ही स्वादिष्ट बनती है, दोनों एक ही तरह से बनती हैं। स्वाद इसमें भी बहुत अच्छा होगा, जैसे आपके होटल वगैरह में होता है। ये मैं अपने घर वाले स्टाइल में बना रही हूँ, लेकिन स्वाद आपको वही मिलेगा। कच्चा आलू आप पक लेंगे तो वो सेलो फ्राई नहीं कर सकते हैं, वो अच्छे से नहीं होता है। आप उबाल के ही लीजिएगा, तभी आप सेलो फ्राई कर सकते हैं। और आलू को बहुत ज़्यादा नहीं उबालिएगा, आधा उबला आधा कच्चा होना चाहिए। अगर ज़्यादा उबल जाएगा तो वो आपका टूट जाएगा, इसलिए हमें थोड़ा टाइट आलू चाहिए। देखिए गोल्डन होने लगा है आलू धीरे धीरे से। इसी तरह से हमें चलाते हुए सभी आलू को गोल्डन कलर का कर लेना है, जिससे सुनहरा हो जाए बिल्कुल एकदम। हमें उलट पुलट के चारों तरफ से सेकना है इनको। आप इसके लिए भारी तले की ही कढ़ाई लेना, कोई भी बर्तन उसी में बनाइएगा अगर आप सेलो फ्राई कर रहे हैं तो, क्योंकि हल्की तरीके की कढ़ाई में लगने का डर रहता है, वो जल जाते हैं, जिसके सही से सिक नहीं पाते हैं। कि हर एक आदमी चिकनाई खाने के लिए तैयार नहीं होता है। कोई ज़्यादा ऑयल खाता है, कोई कम ऑयल खाता है। आजकल वैसे भी सभी को फैशन में है, सब कम ही ऑयल खाना पसंद करते हैं, क्योंकि हमें स्वाद के साथ साथ अपनी सेहत का भी ख्याल रखना चाहिए। देखिए, मैं मानती हूँ कि फ्राई करी हुई चीज़ ज़्यादा ज़्यादा पसंद आती है सभी को। आलू हमारे फ्राई हो गए हैं, हम इसी तरह से चाहिए। अब हमने कढ़ाई ले ली है, इसी कढ़ाई में हम थोड़ा सा तेल डालेंगे। तेल को गर्म होने देते हैं धुआं आने तक। तेल हमारा गर्म हो गया है। अब मैं इसमें ये कुछ खड़े मसाले डालूँगी। इसमें अदरक है, लौंग है, अभी लौंग है, काले मिर्च है, हरी इलायची है, दालचीनी है, करी पत्ता है, अदरक है, जीरा है। ये सभी खड़े मसाले हम अच्छे से भून लेंगे, जिससे इसका फ्लेवर अच्छे से इसमें आ जाए। चलाते हुए हम सभी को भून लेंगे। अब इसमें ये हम प्याज डालेंगे। ये हमने मोटी मोटी चॉप कर ली है।
दोनों सब्ज़ी मैंने एकदम डिफरेंट तरीके से बनाई है और बहुत ही स्वादिष्ट हैं। खाने में लाजवाब। ये लाल मिर्चें हैं, चार मैंने डाली हैं। इनको भी साथ में भून लेंगे हम। प्याज को हमें सुनहरा होने तक भूनना है। बहुत ज़्यादा नहीं करना है, कुछ ही मैं काजू डाल रही हूँ इसमें। ये मैंने पानी में भिगो दिए थे काजू को। आप चाहे तो ऐसे भी डाल सकते हैं। अब इसको चलाते हुए हम भूनते रहेंगे। अब इसमें ये टमाटर डालेंगे हम। ये तीन चार टमाटर ले लिए हैं मैंने। इनको मोटा मोटा काट लिया है। अब इसको भी हम भून लेंगे। इसको हमें चलाते हुए भून लेना है। सभी को टमाटर गलने तक। अब इसमें मैं थोड़ा सा नमक डालूँगी, क्योंकि नमक से ये टमाटर जल्दी गल जाते हैं और इसका स्वाद भी अच्छा आता है। ये हम इसी सब्ज़ी के हिसाब से नमक डाल रहे हैं, जो हम ग्रेवी बनाएँगे उसके हिसाब से। अब इनको मोड़ लेंगे चलाते हुए। हमारे सभी मस, प्याज टमाटर भुन गए हैं, सभी मसाले भुन गए हैं ये। अब इनको हम ठंडा होने देते हैं। अब हमने कढ़ाई चढ़ा दी है इसी में, हम थोड़ा तेल डालेंगे। जीरा जीरा हमें बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, थोड़ा ही डालना है। हींग, तेज़पत्ता, इनको अच्छे से भून लेते हैं जैसे इसका फ्लेवर आ जाता है। अब जो, अब हमने प्याज टमाटर को पीस लिया है, अब इनको भी हम भून लेते हैं। इसका हमें पेस्ट बनाना था। आप ठंडा करके पेस्ट बनाइए, गर्म नहीं। कभी कभी ऐसा होता है गर्म ऊपर को आ जाता है, छींटें आने लगती हैं। एक चम्मच धनिया पाउडर, आधे चम्मच हल्दी पाउडर। अब इनको भी हम इसके साथ भून लेंगे, जिसे क्योंकि मसाले तो हमारे सभी भुने हुए हैं, हमें थोड़े और भूनने हैं, जिससे थोड़ी सी इसकी स्मेल निकल जाती है जब हम पीसते हैं तो।
नमक स्वाद अनुसार, क्योंकि नमक हमने ग्रेवी में पहले भी डाल रखा है प्याज टमाटर में, तो इसलिए थोड़ा ही नमक डालना है हमें, ज़्यादा नहीं डालेंगे। देखिए मसाले हमारे भुनने लगे हैं, कढ़ाई छोड़ दी है। इनको थोड़ा सा और भुनना है, क्योंकि चिकनाई ज़्यादा होगी, तेल ज़्यादा होगा तो ये तेल दिखाई देता है इसके ऊपर, इसमें तेल नहीं दिखाई देगा आपको। इसकी पहचान ये है कि मसाले कढ़ाई को छोड़ने लगते हैं, तो आप समझ लीजिएगा कि आपके मसाले भुन गए हैं और एक अच्छी सी खुशबू आने लगेगी सभी मसालों में। हम इनको चलाते हुए अच्छे से भून लेंगे। इसे भुनने में एक से दो मिनट का टाइम लगेगा, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है क्योंकि सभी मसाले हमारे भुने हुए हैं। अब इसमें होममेड dum aloo मसाला डालूँगी मैं, दो चम्मच। ये मैंने घर पे ही बना के तैयार किया है, इसका फ्लेवर बहुत अच्छा है। देखिए अब हमारे मसालों ने कढ़ाई छोड़नी शुरू कर दी है, ये भुनने लगे हैं। हमें चलाते हुए ऐसे भूनना है थोड़ा सा और, जब तक अच्छी खुशबू ना आने लगे जब तक हमें सभी मसालों को भूनना है। सभी मसाले भुन गए हैं। अब मैं ये जार को धो के इसमें थोड़ा सा पानी डाल देती हूँ। इसको चलाते हुए हमें ग्रेवी को मिक्स करना है। देखिए कितना अच्छा कलर आया है सब्जी का, हमारे ग्रेवी का बहुत अच्छा कलर आया है। अब इसमें हम पानी डालेंगे। सभी मसाले हमारे भुन गए हैं अच्छे से। अब इसमें हम पानी डालेंगे। पानी आप अपने स्वाद अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं।
अब इसको थोड़ी देर ढक देते हैं। ग्रेवी हमारी अच्छे से पक गई है। सभी मसालों में बहुत अच्छा फ्लेवर आ गया है। देखिए, इसी तरह से हमें ग्रेवी चाहिए। बहुत ज़्यादा ना गाढ़ी हो, बहुत ज़्यादा ना पतली हो, हमें मीडियम चाहिए। अब इसमें ये हम आलू डाल देंगे जो हमने फ्राई करे थे। अब इसको दो से तीन मिनट के लिए पकने देते हैं अच्छे से, जिससे सभी मसाले आलू के अंदर चले जाएं। सभी फ्लेवर इसके अंदर आ जाएगा आलू के। अब इसको हम ढक देते हैं। देखिए कितने अच्छे आलू बने हैं, है ना, कितनी अच्छी सब्जी बनी है। देखिए ग्रेवी हमारी बिल्कुल ठीक है, रखे और गाढ़ी हो गई है, क्योंकि आलू ग्रेवी को एब्जॉर्ब करते हैं, सोखता है पानी, इसलिए हमें इसी तरह से चाहिए। बहुत ज़्यादा ना गाढ़ी चाहिए, बहुत ज़्यादा ना पतली चाहिए। हमारी ग्रेवी एकदम बिल्कुल परफेक्ट है। अब मैं इसमें ये थोड़ा सा धनिया डालूंगी, आधी चम्मच। ये घर पे मैंने सुखा लिया था, वो धनिया है। देखिए कितनी अच्छी सब्जी बनी है हमारी। अब इसमें एक चम्मच मैं चीनी डालूंगी, इससे इसका फ्लेवर बहुत अच्छा होता है। जैसे रेस्टोरेंट में और होटल में होती है, ढाबे में होती है, वैसे थोड़ा सा मीठा सा पन सब्जी में आता है ग्रेवी में, ये वही स्वाद देगी। आप वीडियो को शुरू से एंड तक देखिए, तभी आपकी समझ में आएगी, स्किप करके नहीं देखिएगा। जैसे जैसे मैं आपको टिप्स बताती जा रही हूँ वैसे ही फॉलो करते जाइएगा, आपकी सब्ज़ी भी बहुत अच्छी बनेगी, एकदम परफेक्ट। कोई यही नहीं बताएगा कि सब्ज़ी घर की है या बाहर की है। हमारी सब्ज़ी बनके तैयार है। अब हम एक सर्विस बाउल में इसको निकाल लेते हैं। आपको हमारी रेसिपी पसंद आती है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए और हमें बताइए कि हमारी सब्ज़ी कैसी बनी है। बनाइए, खाइए और बताइए। आपका धन्यवाद।